स्वागत है आप सबका हमारे किचन में। तो आज हम शेयर करने वाले हैं फूली फूली पूरी और आलू चने की सब्ज़ी की रेसिपी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बता दूँ फ्रेंड्स, खाना बनाने में मुझे उतना समय नहीं लगता है, पर वीडियो एडिट करने में मुझे बहुत मेहनत लगता है और ख़ासकर मैं ये रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लेकर के आती हूँ। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। तो वीडियो को फुल देखिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। तो सबसे पहले पूरी के लिए हम आटा लगाएँगे। आप किसी भी बर्तन या फिर कटोरी या फिर कप से मेजरमेंट कर लीजिएगा। मैंने इस कटोरी से एक कटोरी आटा लिया है। उसी कटोरी से आधा कटोरी बेसन डाल देंगे। बेसन से पूड़ियों में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब आटे और बेसन को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से देखिए, मिला लीजिएगा। थोड़ा सा इसमें हम नमक डाल देंगे। थोड़ा सा चीनी डालेंगे। चीनी बिल्कुल ऑप्शनल है, पर डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा अजवाइन हथेली पे क्रश करके डाल देंगे। इससे पाचन क्रिया भी ठीक रहता है और इसमें अजवाइन का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा इसमें कलौंजी डाल देंगे। कलौंजी और अजवाइन का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है पूड़ी में। पूड़ियों में मोयन करने के लिए तेल डाल देंगे एक बड़ा चम्मच, इससे पूड़ियाँ बहुत खस्ता बनेगी। अब इसको चम्मच से इस तरह से मिला लेंगे। अब चम्मच में लगे आटे को इस तरह से पोंछ लेंगे और फिर हम हाथ से इसे इस तरह से मसलेंगे उंगलियों के बीच में और जितना हमने तेल इसमें डाला है सबको आटे में अच्छे से मिलाएँगे। इससे पूड़ियाँ बहुत ही खस्ती और क्रिस्पी बन के निकलेगी। तो ये देखिए इस तरह से कर लेना है। अब हम आटे को गूँथ लेंगे। इसके लिए मैंने गुनगुना पानी लिया है। गुनगुना पानी मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इस पानी से हम आटे को सानेंगे तो आटा बहुत ही जल्दी सेट हो जाएगा और फूली फूली पूड़ियाँ बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उसमें आटे ज़्यादा हो गए थे इसलिए मैंने दूसरे बर्तन में इसे गूँथा है। तो आटा हमारा गुथ गया है और अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऊपर से तेल डालने से पूरियाँ अंदर से क्रिस्पी होने के साथ साथ ऊपर से मुलायम भी होती है। तो आटे को अब सेट होने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक ये सेट होगा तब तक हम सब्ज़ी बना लेते हैं। सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल। मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। आप जो कुकिंग ऑयल यूज़ करते हैं वही डालें। तो तेल गर्म हो गया है, इसमें मैंने डाल दिया है थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा मेथी और थोड़ा सा हींग। साथ ही इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। उसके बाद इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्ची और अब इन सबको हम एक से दो मिनट तक तेल में भून लेंगे, प्याज का कलर चेंज होने तक। इसमें डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर और साथ ही एक चम्मच भर के हम इसमें डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है, साथ ही सब्जियों में इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। और इसमें आधी चम्मच हमने डाल दिया है तीखी वाली लाल मिर्च। एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और फिर इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। अब मसालों को हम तेल में एक मिनट तक भून लेंगे और ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब मसाले तेल में डालिएगा तो गैस को बंद कर दीजिएगा, वरना मसालों से धुआँ आने लगेगा तो सब्ज़ी अच्छा नहीं बनेगा। मसाले तेल में भून गए हैं, साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे टमाटर और लहसुन का पेस्ट। मैंने एक बड़ा साइज़ का टमाटर और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ मिक्सर जार में पीस ली थी। अब इन सबको इस तरह से भून लेंगे मसालों को। साथ ही हम इसमें ऐड कर लेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले लीजिएगा फ्रेंड्स। ऊपर से हम डाल देंगे कसूरी मेथी। इसी तरह से हम मसालों को पाँच से छः मिनट तक भून लेंगे। साथ ही हम इसमें डाल देंगे छोले मसाले। इससे सब्ज़ी में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। मसाले भून गए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे उबले हुए आलू। ये तीन उबले हुए आलू थे जिसे मैंने तोड़ के लिया है, काट के नहीं लिया है और ये उबले हुए चने हैं। अब इन सबको हम मसालों में इस तरह से मिलाते हुए भून लेंगे। मसालों में सब्जियों को दो से तीन मिनट तक भूनेंगे, इससे सब्जियों में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी हम इसमें एक गिलास डालेंगे। पहले थोड़ा सा पानी डाल करके इसको चला के देख लेते हैं। अगर बाद में लगे कि पानी चाहिए तो थोड़ा सा पानी इसमें और डाल देंगे। थोड़ा सा इसमें और पानी डाल दिया हमने तो ये देखिए सब्ज़ियाँ पक रही है। साथ ही हम इसके ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। इससे सब्जियों में बहुत अच्छा खुशबू और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी आलू चने की चटपटी सब्ज़ी बनके हो गई है रेडी। और हमने आलू तोड़ के डाला था, इसके वजह से इसकी ग्रेवी भी बहुत ठीक बनी है। तो चलिए सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है, अब हम पूड़ियाँ तल लेते हैं। उसके लिए मैंने छोटी छोटी लोइयाँ बना ली है, इस तरह से लोइयाँ बना लीजिएगा और उसके ऊपर तेल लगा लीजिएगा थोड़ा सा, फिर उसे बेल लीजिएगा और उसे पहले थोड़ा सा चकले में और बेलन में भी तेल लगा लीजिएगा, इसे चिपकेगी नहीं। और तेल लगाने से ये होगा, जब इसे हम तलेंगे तो ज़्यादा तेल नहीं सोखेगा। तो ये देख लीजिए, मैंने इसे रोटी से थोड़ा सा मोटा रखा है और अब इसे हम तल लेंगे। तेल गरम हो गया है तो ये देखिए इस तरह से इसे तल लेना है और थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का ऊपर से इसे प्रेस करना है, ज़्यादा ज़ोर से नहीं दबाना है। ज़्यादा ज़ोर से प्रेस करेंगे तो पूड़ियाँ फट जाएँगी। तो ये देखिए मैंने हल्का हल्का इसे प्रेस किया है तो ये बहुत ही बढ़िया से फूल गई हैं।
और ये देख पा रहे हैं आप, एक तरफ़ से ये तल गई है और फिर दूसरे तरफ़ से भी इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए इस तरह से तल लेना है। तो फ्रेंड्स, पूड़ियों का कलर सुनहरा हो गया है। आप देख पा रहे हैं इसमें कितना बढ़िया सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम इसको निकाल लेते हैं। इस तरह से इसको निकालेंगे, जो इसका एक्स्ट्रा तेल होगा इसको पहले निकल जाने देंगे, फिर इसे निकाल लेंगे। बाकी के बचे पूड़ियों को भी हम इसी तरह से तल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी पूड़ियों को तल लिया है। तो ये देखिए हमारी फूली फूली क्रिस्पी पूड़ियाँ और एकदम टेस्टी आलू चने का सब्जी बनकर तैयार है। देख करके ही आपको पता चल रहा होगा फ्रेंड्स कितना बढ़िया एंड कितना टेस्टी बना है। तो चलिए अब इसे सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, तो आप वहां जा कर के मुझे फॉलो करें फ्रेंड्स। और मेरी अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।